हेलो एवरीवन, आज की हमारी वीडियो मात्राओं के बारे में है कि बच्चों को मात्राएं कैसे सिखाएं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मात्राएं कौन होती हैं और उनका यूज़ कहाँ पे होता है। तो मात्राएं जो होती हैं, अ से लेकर अ तक जितने भी स्वर होते हैं उनकी मात्राएं होती हैं, और क से लेकर ज्ञ तक जितने भी व्यंजन होते हैं उनके ऊपर स्वरों की मात्राएं लगाई जाती हैं। तो स्वरों की मात्राएं होती हैं और मात्राओं का यूज़ व्यंजन के ऊपर किया जाता है। यहाँ पे अ लिखा हुआ है, अ की कोई मात्रा नहीं होती। जब कोई शब्द हलंत होता है, जैसे कि यहाँ पे हमने लिख दिया क, क हलंत है, तो क के साथ जब हम अ को मिला देते हैं तब ये क बन जाता है। क, क प्लस ल क्या बन गया? ये बन गया कल। कल। आगे है आ। आ की जो मात्रा होती है वो स्टैंडिंग लाइन की तरह होती है, जैसे हम मैथ सब्जेक्ट में वन लिखते हैं उसी की तरह आ की मात्रा होती है कि क को लगाई आ की मात्रा, ये बन गया का, का प्लस ल, तो इससे शब्द बन गया काल। आगे है छोटी ई। छोटी ई की जो मात्रा होती है वो इस तरह से होती है जो व्यंजन के पहले लगती है। तो यहाँ पे हमने शब्द लिख दिया क प्लस छोटी ई की मात्रा, तो बन गया कि प्लस ल, ल को लगी आ की मात्रा, बन गया किला। आगे है बड़ी ई। बड़ी ई की जो मात्रा होती है वो व्यंजन के पीछे लगती है। तो यहाँ पे शब्द हमने लिख दिया क प्लस बड़ी ई की मात्रा, ये क्या बन गया? कील। इससे जो शब्द बना ये बना कील। आगे है छोटा ऊ। छोटे ऊ की मात्रा व्यंजन के पैरों में लगती है, इस तरह से होती है छोटे ऊ की मात्रा। जैसे यहाँ पे हमने क, क को छोटे ऊ की मात्रा लगाई तो क्या बन गया? कु प्लस ल, ये बन गया कुल।
आगे है बड़ा ऊ। बड़े ऊ की जो मात्रा होती है वो इस तरह से होती है, ये व्यंजन के पैरों में लगती है जिसकी पूंछ राइट साइड को होती है। तो यहाँ पे हमने लिखा क प्लस बड़े ऊ की मात्रा, ये क्या बन गया? उ प्लस ल, ये बन गया कूल। आगे जो स्वर है ये है री। री की मात्रा इस तरह से होती है, ये भी व्यंजन के पैरों में लगती है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया क प्लस री की मात्रा, ये बन गया क्री प्लस श, क्रिश। इससे जो शब्द बना ये बना क्रिश। आगे जो स्वर है ये है ए। ए की मात्रा इस तरह से होती है, ये व्यंजन के सिर के ऊपर लगती है। तो क प्लस ए की मात्रा, ये बन गया के प्लस ला, क्या बना? ये बना केला। यह ए। ए की दो मात्राएं होती हैं, ये व्यंजन के सिर के ऊपर लगती हैं इस तरह से। तो क प्लस ए की मात्रा, ये बन गया कै प्लस सा, शब्द बन गया इससे कैसा। आगे जो स्वर है ये है ओ। ओ से ओखली। तो ओ की जो मात्रा होती है वो इस तरह से होती है। तो यहाँ पे हमने लिखा क प्लस ओ की मात्रा, ये बन गया को प्लस य प्लस ल, ये बन गया कोयल। आगे जो स्वर है ये है अ। अ की मात्रा इस तरह से होती है। सबसे पहले जैसे आ की मात्रा ऊपर दो मात्राएं लगती है। जब हमने क व्यंजन को अ की मात्रा लगा दी तो ये बन गया क प्लस न, ये बन गया कौन। आगे है अंग। अंग की मात्रा व्यंजन के ऊपर इस तरह से लगती है बिंदी। तो हमने यहाँ पे लिखा क प्लस अंग की बिंदी, तो ये बन गया कंग प्लस घा, गया कंघा।
आगे है अह की मात्राएं। अह की मात्रा इस तरह से होती है, ये व्यंजन के पीछे लगती है। अ प्लस त, त के पीछे विसर्गें लग गई, ये बन गया अतः। अह के जो मात्राएं होती हैं इनका ज़्यादातर प्रयोग संस्कृत में होता है। हिंदी में जैसे अतः, पुनः शब्द होते हैं, दुख हो गया, पु प्लस न प्लस इसके पीछे जैसे विसर्गें लग गई, ये आह की मात्राएं होती हैं। ये बन गए शब्द पुनः। तो आज की वीडियो में हमने डिस्कस की मात्राओं के बारे में। मात्राएं स्वरों की लगती है और जिनके ऊपर मात्राएं लगती हैं वो व्यंजन होते हैं।